आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, question में क्या दे रखा है? क्वेश्चन में फर्स्ट में दे रखा है कि find the equation of straight line through यानी पासेस थ्रू माइनस का one comma two comma three और equally incline to the axis. तो यानी एक्सिस से क्या है, इक्वली इंक्लाइंड है। और find the equation of the line parallel to the x axis passes through the origin. तो यहाँ से ए में क्या दे रखा है अपने पास, ए में दे रखा है यानी एक पॉइंट दे रखा है, पॉइंट दे रखा है, पॉइंट क्या दे रखा है, माइनस का one comma two comma three. अब एक लाइन है जो एक्सिस से इक्वली क्या है, इंक्लाइंड है, तो अल्फा यानी x-axis के साथ भी अल्फा एंगल बना रही है, वाई एक्सिस के साथ भी अल्फा, तो यानी अल्फा एंगल बना रही है किसके, एक्सिस, x-axis के साथ भी, वाई एक्सिस के साथ भी अल्फा एंगल बनाएगी क्योंकि इक्वली इंक्लाइंड है, तो वाई एक्सिस के साथ भी और जेड एक्सिस के साथ भी अल्फा एंगल बनाएगी, तो जेड एक्सिस के साथ भी। तो यहाँ से इसके डायरेक्शन कोसाइन क्या हो जाएंगे, डायरेक्शन कोसाइन। तो डायरेक्शन कोसाइन क्या, क्या हो जाएगा अपने पास, यानी cos square cos alpha cos alpha into cos alpha into cos alpha, और वो किसी एल एम एन के इक्वल होगा। तो अपने को पता है L square plus M square plus N square की वैल्यू क्या होती है, वन होती है। तो यहाँ से थ्री कोस स्क्वायर अल्फा की वैल्यू क्या आ जाएगी, कोस स्क्वायर अल्फा की वैल्यू क्या आ जाएगी अपने पास वन, यानी cos square alpha plus cos square alpha plus cos square alpha equal to one. तो यहाँ से अपने पास कोस अल्फा की वैल्यू क्या आ जाएगी, cos alpha equal to plus minus का वन बाई रूट थ्री। तो यहाँ से अपने पास इक्वेशन ऑफ लाइन क्या आ जाएगी, यानी equation of, equation of line. तो यहाँ से इक्वेशन ऑफ लाइन क्या आ जाएगी, एक्स माइनस का x one divide by L, तो एक्स माइनस का एक्स वन तो एक्स प्लस का one divide by cos alpha, क्यों, क्योंकि एल आएगा तो कोस अल्फा की वैल्यू आ जाएगी वाई माइनस का two divide by cos alpha, और जेड इक्वल टू यानी जेड माइनस का थ्री, तो यानी माइनस का three divide by cos alpha. तो इसको क्या लिख सकते हैं, कोस अल्फा की वैल्यू पुट करेंगे तो यहाँ से क्या आ जाएगा अपने पास, यानी वन बाई थ्री, तो ये क्या बन जाएगा अपने पास वन बाई रूट थ्री, तो वन बाई रूट थ्री सब में कैंसिल हो जाएगा, यानी कोस अल्फा से तीनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये क्या बन जाएगा अपने पास, यानी x plus one divide by one equal to y minus का two divide by one equal to Z minus का थ्री डिवाइड बाई वन। तो इक्वेशन ऑफ लाइन हो जाएगी, ये अपने पास इक्वेशन ऑफ लाइन हो जाएगी। अब बात करते हैं सेकंड की। तो सेकंड में क्या दे रखा है, यानी parallel to x axis passing through the origin, यानी x-axis तो डायरेक्शन कोसाइन क्या हो जाएंगे अपने पास, डायरेक्शन कोसाइन या रेशियो ऑफ x-axis क्या हो जाएगा, रेशियो ऑफ x-axis ये किसके इक्वल होगा, यानी x-axis का डायरेक्शन रेशियो क्या होता है, यानी one comma zero comma zero, और यही डायरेक्शन कोसाइन होता है। तो अगर बात करें लाइन की तो यहाँ से अपने अगर दो पैरेलल लाइन है तो उनके डायरेक्शन रेशियो हमेशा क्या होता है, सेम होते हैं। तो यानी डायरेक्शन रेशियो ऑफ लाइन किसके इक्वल हो जाएगा, डायरेक्शन रेशियो ऑफ लाइन वो किसके इक्वल होगा, वो भी one comma zero comma zero, और किस पॉइंट से पास करिए, zero comma zero comma zero से। तो इक्वेशन ऑफ लाइन क्या बनेगी, यानी equation of line, equation of of line वो किसके इक्वल होगी, यानी x माइनस का x one divide by a equal to y minus का y one divide by b equal to z minus का z one divide by c, ये बनेगा। तो x one y one z one तो जीरो जीरो है, तो यहाँ से x माइनस का एक्स वन तो x माइनस का zero divide by one, y minus का zero divide by zero equal to z minus का जीरो बाई डिवाइड बाई जीरो। तो यहाँ से अपने पास क्या बन जाएगा, x यानी x divide by one equal to y divide by zero equal to z divide by zero. तो इक्वेशन ऑफ लाइन आ गई, किसमें फॉर्म में, कार्टेशियन फॉर्म में। तो यही अपने आंसर होंगे। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।